नमस्कार निश्मनेशन देख रहे हैं और मैं हूँ आपके साथ रजिन सिंग आपको बताएंगे आज लालू यादव और उनके तमाम परिजनों के लिए आज बहद ही खास दिन है क्योंकि आज लालू परशाद यादव की सुनवाई की तारिक है और आज लालू परशाद य लेकिन सोला तारिक को जब कल के बाद जो सोला तारिक के दिन जो है वो कोट में संक्रमन हो गया था एक विक्ति की मृत्ती हो गए थी इसके कारण कोट ने आज के लिए सुनवाई की तारिक रखी है इस तरह से कोट में एक विक्ति की मौत हूँ इसके बाद को पूरी तरह स सेनिटाइज करने के लिए जो है कोट को कल सोला को बंद रखा था और आज जो है सत्रा तो आज की दिन सुनवाई होनी है और इस वक्त हम मौझूद है दस सरकुलर रोड रावडी हाउस के पास और रावडी हाउस का नजारा बदला बदला है क्योंकि आज काफी सन्नाटा दि लालो पुषाद यादब की बेटी हैं जो लालो पुषाद यादब के लिए रोजा रख रही है वही तेज पुष्वी यादब बीते कुछ दिन पहले देवघर में थे और उन्होंने बात करते हुए मिडिया से कहा था कि पूजा अर्चना के लिए रिहाई के लिए उन्ह तबाम चीजों को लेकर आज जब सुनवाई होनी है तो फिलहाल जो राबडी हाउस का जो नजारा है वो देखी कि इस तरह से सनाटे में फिलहाल अभी तब्दील है अमोमन इस तरह का नजारा यहां होता नहीं है क्योंकि जब भी जिस दिन भी सुनवाई होती है समर्थक यहां आजाते हैं लेकिन कुरोणाकाल चल रहा है क्रोणाकाल में देखते हुए आज 17 तारीख है और 17 तारीख को सुनबाई भी है साथी साथ सर्वदल ये बैठक भी एफ लेकिन आपको बता दे कि जब सुनबाई आज सेकेंड हाप मेंनी कलकर जब सामने आएगी कि क्या कु से रावडी हाउस का जो नजारा है वो सन्नाटे में फिलहाल तब्दील है तस्वीरों में देख रहे हूं कि इस तरह के से लालो पुषाद यादव के चाहने वाले वो आज फिलहाल रावडी हाउस पर दिख नहीं रहे हैं लेकिन फिरहाल जो तस्वीर है लालो आवास की जो रावडी आवास की जो तस्वीर है वो हम आपको दिखा रहे हैं आज सर्व दलिय बैठक भी है और नितापरति पक्षित श्री यादव के साथ तमाम सत्तापक्ष के लोग भी इस बैठक में हैं लेकिन आज सबसे बड़ी खाबर जो होगी वो जिस तरह से लाल परशाद यादव को क्या आज रिहाए मिलती है या आज फिर से तारिक बढ़ाया जाता है यह देखने वाली बात होगी तिलाल के लिए बने निस्टोनेशन के साथ नमस्कार